अमेरिका में वीडियो गेम टेट्रिस को हराने वाला पहला मानव खिलाड़ी एक तेरह साल का बच्चा बन गया है। गेम के रिलीज़ होने के चौंतीस साल बाद इसे कोई हरा पाया है। हैरान कर देने वाली बात यह है कि गेम जीतने में उसे केवल 38 मिनट लगे। तेरह साल के विलिस गिब्सन ने अपने YouTube channel पर उस क्षण का एक वीडियो भी पोस्ट किया, जब वो लेवल एक सौ सत्तावन पर थे, जिसके बाद गेम क्रैश हो गया। रिपोर्ट के मुताबिक तेरह साल का बच्चा अपनी 38 मिनट की दौड़ के अंत में जैसे ही गेम जीतता है, स्क्रीन क्रैश हो जाती है और ब्लॉक बंद हो जाते हैं। बच्चा ओक्लाहोमा का रहने वाला है। गेम जीतने के बाद बच्चा अपनी कुर्सी पर वापस गिर जाता है, ये कहते हुए कि मैं बेहोश होने वाला हूँ, मैं अपनी उंगलियों को महसूस नहीं कर सकता। उल्लेखनीय रूप से कुछ साल पहले तक खिलाड़ियों का मानना था कि केवल उनतीस स्तर तक ही खेलना संभव है। ये लोकप्रिय वीडियो गेम तेज गति से गिरने वाले ब्लॉक्स को सही क्षैतिज वाक्यों में व्यवस्थित करने वाला है। इसे मूल रूप से उन्नीस सौ चौरासी में सोवियत इंजीनियर एलेक्सी द्वारा बनाया गया था और निंटेंडो एंटरटेनमेंट सिस्टम और निंटेंडो के डेब्यू के बाद इसे लोकप्रियता मिली थी। आज गेम को मोबाइल फोन सहित कई कंसोल और प्लेटफॉर्म्स पर खेला जा सकता है।